तो आज मैं मीठा मीठा ठंडा ठंडा शर्वत की रेस्पी लेकर आई हूँ बेल का शर्वत जिसे बनाना बहुत ही आसान है बट उससे पहले मैं आज आप लोगे के साथ अपने च्छत पर का कुछ व्यू शेयर करूंगी कि क्या क्या लगा हुआ है तो यह देखिए यह बेनिफीष्यर है हेल्थ के लिए और आम के साथ चटनी भी बनता है कच्च्छ आम के साथ यह देखिए खीर पौधा लगा हुआ फ्रेंट्स और इसके सब्पोर्ट के लिए रस्सी बांधा हुआ है अर उपर से से शेडिंग किया हुआ है यए साग है घग है कियोंकि दस स यह देखिए एक फ्लावर्स का पौधा है गर्मियों में इस पर वाइट कलर का फूल खिलता है विंटर्स में इसके सारे पत्ते जहर गये थे बट गर्मियों में हो गया है यह कटिंग से लगता है तीन-चार इसी तरह से लगा हुआ है कि इधर भी कुछ खीरे के पौधा लगा हुआ है तो मैं किसी दूसरे दिन फ्रेंट्स जब खीरा ग्रो कर जागा जब इसमें फल लग जाएंगे तो मैं फिर इसका वीडियो शेयर करूंगी तो चलिए शर्वत बनाना शुरू करते हैं तो यह देखिए फ्रेंट्स यहां प के बर मशेद बनाना बहुत ही आसान है दो कुछ लोग बेल खाना पसंध करते हैं दो बच्छों करते को बहुत में प्लुक्त जया जो हमारे चेंथ को पिलाएं क्योंकि उन्हें पता ही नहीं चलेगा कि किस चीज का शर्वत है और तुरान फिनिश कर देंगे तो मैंने इसमें ठंडा ठंडा पांच ग्लास पानी डाला है और हाथों को अच्छे से वाश करके इसे मैश कर दूंगी इसके सारे जो गुद्दा है पल्प है तो यह देखिए हो गया है अब मैं एक दूसरा बरतन लूंगी और इसे स्ट्रेन कर लूंगी अखिए इसका थासीर है जो बहुत थंडा होता है यह दूसरा मैंने मैश कर दिया है तो सारा पल्प है जो निकल गया है और थोड़ा सबस रेषा और सीट्स रह गया है तो देखिए हमारे सरवत बनकर रेडी हो गया है अब मैं इसमें चार चम्मच सुगर एड़ कर रही हूँ आप चाहें तो बिना सुगर का भी सर्वत पी सकते हैं क्योंकि बेल है जो आल्रेडी मीठा होता है तो मैंने थोड़ा सा चीनी डाल दिया कि इसे सर्वत का टेस्ट है जो और ज्यादा बढ़ जाएगा सर्वत का मतलब बहुत ज्यादा मीठा मीठा तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं सर्वत को तो इसे जरूर बनाए फ्रेंड्स और अपने बच्चों को पिलाएं खुद आतत् siitä हैंच सर्वत का पहले मीठी जरूर जिए कि ध्राने गर ज Kita कौिए हैं समय का इसने खुद तो और पेसी आ़र का 가장 शूफ kurणस का बच्टांस?